इस वीडियो में आप जानने वाले हैं, अगर आपने SBI credit card apply किया है तो आपको एप्लीकेशन आईडी नंबर मिला होगा, तो उस आईडी नंबर से किस तरह से आप स्टेटस पता कर सकते हैं कि आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गया है या फिर एप्लीकेशन सक्सेसफुल हो गया है। SBI credit card apply करने के बाद अगर आप स्टेटस चेक करते हैं तो आपको उससे पता चलता है कि आपको क्रेडिट कार्ड मिलेगा या नहीं मिलेगा। अगर आपने SBI credit card को अप्लाई किया है तो किस तरह से स्टेटस चेक करते हैं। तो सबसे पहले गूगल क्रोम को ओपन करेंगे, यहाँ पे लिख देंगे SBI card status. जैसे ही आप स्टेटस लिखेंगे तो यहाँ पे फर्स्ट ही वेबसाइट खुल जाएगा S B I card dot com का। तो यहाँ पे आप क्लिक करेंगे और इस वेबसाइट का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं चेक स्टेटस, उसके बाद application number, रेफरेंस नंबर। तो जब आपने अप्लाई किया होगा, जब आपका अप्लाई सक्सेसफुल हो गया होगा तो वहाँ पे आपको एक एप्लीकेशन आईडी या रेफरेंस नंबर दिया जाता है कुछ इस तरह से, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं योर एप्लीकेशन आईडी। तो यही एप्लीकेशन आईडी को यहाँ पे हम इंटर करने के बाद ट्रैक वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करेंगे। ऐसा करने के बाद जिस समय आप अप्लाई करे थे, जो भी आपने मोबाइल नंबर दिया है उस मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा। ओटीपी इंटर करने के बाद देखिए यहाँ पे ओटीपी भी आ चुका है। तो चलिए हम यहाँ पे ओटीपी देने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि dear applicant, your application form has been successfully submitted and is under process. तो अगर आपका कुछ इस तरह से लिखा हुआ आता है तो आप समझ जाइए आपका एप्लीकेशन जो है अंडर प्रोसेस में है, अभी वेरीफाई हो रहा है। तो अगर यहाँ पे सक्सेसफुल लिखा आ जाता है, पाँच से छः दिन के अंदर में आपका SBI credit card मिल जाएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा सकते हैं।